में।
आ जाओ आ जाओ नाम बताओ।
अपार्टमेंट ले चलो apartment apartment hello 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 आवाज़ आ रहा?
ए भोसड़ी के आजा जोर से बोल।
अपार्टमेंट ले लो।
तेरा बाप आ गया।
तो और मेरे भाइयों, क्या हाल चाल है यार? अब भाई क्या ही बताऊँ यार, तुम्हारा भाई स्टार्टिंग से रिकॉर्ड करना भूल गया तो अब भाई जो घमासान, भाई घमासान युद्ध हुआ प्लेन के ऊपर मतलब कोई रिश्ता नाता बचा नहीं जिसको गरियाया ना गया वो प्लेन पे।
क्या?
सिर्फ़ कहा अपार्टमेंट उतरने के लिए। और भाई यकीन मानो, लड़ाई तो सिर्फ़ दो टीम्स थी, लेकिन ऑफेंड बहुत लोग हो गए थे, क्योंकि भाई यहाँ पर कम से कम बीस से पच्चीस लोग आ गए।
बगल वाले।
अब देखो, दो पार्टी आपस में लड़ी थी, जिसमें से एक पार्टी मेरी वाली बिल्डिंग में ऊपर उतरी थी और उन्होंने एक टीम को ठोक दिया था। अब बारी उनके ठुकने की थी। अब देखो, मेरे को पता था वो नीचे ही है तो मैं यहाँ पर वेट करने लगा और वो उन्होंने क्या ही पुश करा। वो अपना भाई उड़ते फिरते आया था, लेकिन मैंने ठोक दिया।
डेकू उसका टीममेट शायद मेरे बिल्डिंग में। डेकूज
अब देखो, इसको भी कह रहा था कि बाकी बंदे उसके बिल्डिंग में, मैं वहाँ जाना चाहता था, बट प्रॉब्लम ये थी कि मेरे को यहाँ से भी साउंड आ रहा था और ऐसे में अगर बिना चेक करे मैं कूदता तो इनकी तरह ठुकता। वेल, इन दोनों को मार दिया था, लेकिन इनको ये बंदा मार रहा था जिसको भी मैंने नॉक कर दिया, बट हाय किस्मत फिनिश नहीं कर पाया। अब यार तुम्हारे भाई की बैरल में गोलियाँ नहीं बच रही थी और उसे अपनी बिल्डिंग से एक और साउंड आ रहा था। ये साउंड बॉट का था, तो ये कोई बड़ा इशू नहीं था, लेकिन उस बॉट को मैं लूट नहीं सकता था, ये बड़ा इशू था। अब देखो, मैं सोच रहा था कि मैं पीछे जाऊँ, कुछ करूँ, लेकिन पीछे बंदे थे। भाई इस बंदे ने मेरे धागे खोल दिए, तो भैया तुम्हारा भाई इधर छुप गया और गिनती की दो बैंडेज बच रही थी उसके पास, तो उसने पोत लिया।
बिल्डिंग में दो बंदे मैं होल्ड किए बैठा हूँ। तो आप थोड़ा जल्दी आओ तो बहुत ही बढ़िया चीज़ हो जाएगी।
अब प्रॉब्लम यह है कि स्कूबी बहुत ज्यादा परेशान था, वो बहुत देर से उधर होल्ड करे हुए था, क्योंकि उसकी भी हालत थोड़ी सी दयनीय थी।
हाँ एक ड्रिंक है। हाँ हीलिंग है तो है मेरे पे आ जाओ आपको देता हूँ। रुको मैं ही आ जाता हूँ। इधर आओ इधर आओ।
ओ भाई स्कूबी को कूदते ही ये बंदा फौरन रश करा, मतलब अजीब ही बात है भाई।
चाहिए क्या? लो ये लो ये लो।
वेल जो भी हो, मैं पहले से रेडी था तो मैंने उसको ठोक दिया। अब मेरे को कुछ बैंडेजेस मिल गई थी, कुछ बूस्टर्स मिल गए थे, तो मैं आराम से यहाँ बूस्टिंग करने लगा। अब सबसे बड़ी बात जानते हो यहाँ पर क्या है कि वो दो जो टीम्स थी उसमें से एक टीम ठुक चुकी थी, वो दोनों आपस में लड़े थे, लेकिन उनकी लड़ाई में बीच में आ गया स्कूबी, क्योंकि स्कूबी ने बीच में टिप्पणी कर दी कि भाई लड़ क्यों रहे हो, और फिर यार उन दोनों ने मिलकर स्कूबी को सुना दिया।
पता ना अपार्टमेंट आजकल हॉट चलता है। किसकी गोली?
अब स्कूबी भड़क गया, तो स्कूबी ने भी मेरे से बोला कि भाई यहीं उतरना है।
अरे! आओ ये गाड़ी वाले को पहले लपेटते हैं। अरे! भाई डेकू क्या बचाया आपने यार मैं तो मर ही जाता इधर।
अब यार मैंने इसको मार दिया और स्कूबी ने मेरी फर्जी में यहाँ पर तारीफ करी। अब मैं तुम लोग को ये बता रहा था कि उन दो की लड़ाई में बेचारा स्कूबी बीच में आ गया था और वो गाली खा गया था। अब आमतौर में स्कूबी पागल हो जाता है ऐसी सिचुएशन में, स्कूबी का गुस्सा बहुत बुरा है, लेकिन हो यह रहा था कि जिन दो बंदों को मैंने पहले ठोका था ना, उन्होंने गाली दी थी स्कूबी को, क्योंकि उनकी आवाज मेरे कॉल पे आ गई थी, तो ये बंदा बहुत ज्यादा खुश था क्योंकि उसका बदला ले लिया गया था।
भाई क्या मार रहे हो डेकू यार? बहुत लो है बंदा बहुत ज़्यादा एक हेड पड़ा शायद। ऊपर ही है।
भाई डेकू।
अब देखो, इसको मार दिया, स्कूबी को बचा लिया।
गांड फाड़ देते यार।
अब देखो, मेरे को एक बात तो पता थी कि अभी भी एक टीम बच रही है। वो जो दो टीम्स जिनमें आपस में लड़ाई हुई थी, उनमें से एक टीम बच रही है। अब वो कहाँ है वो नहीं पता था, क्योंकि मेरे को अभी भी साउंड आ रखा था दो दो अपार्टमेंट से। एक तो मेरे सामने है, जिसको मैंने मारा लेकिन वो बच गया, और दूसरा तुमको याद होगा जिसने मेरे को पीछे से मारा था जब मेरे पास दो बैंडेज बची थी। तो दो अपार्टमेंट्स थे जहाँ पर अभी भी बंदे थे। तो अब इन्हीं दोनों अपार्टमेंट में वो टीम भी होनी चाहिए थी, अगर उनके अंदर कुछ मतलब गट्स हैं तो, और वो यही थे।
यहाँ रहिए यहाँ वही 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 ऊपर ही जाइए थोड़ा ऊपर रहिए हाँ।
ऑल पे आवाज़ आ रहा है ऑल पे सुनो ऑल पे सुनो। ऑल पे बोल रहा है पीछे।
भाई ऊपर जाइए ऊपर जाइए ऊपर जाइए।
ऊपर जाइए ऊपर जाइए ऊपर जाइए।
अरे भाई।
अरे ये क्या कर रहे हो डेकू? अप, अपना बदन क्यों दिखा रहे हो इधर? Don't dance don't don't dance Basanti. Don't dance.
अब देखो तुम लोग सोच रहे हो कि वो बंदे तो बड़े मासूम थे, तो हाँ भाई ऐसा ही है, जब लड़ाई होती है तो एक पक्ष हार मान जाता है, और ये वही पक्ष था।
लोग नहीं लोग। अरे डेकू और कुछ मैं आपको देना भी नहीं चाहूँगा।
अब देखो जिस बंदे ने मेरे को पीठ पीछे से मारा था वो अब जस्ट मेरी बिल्डिंग के ऊपर था, और उसको भी कोई बात मैंने बताई, बट भाई साहब डायलॉग बाजी करने में बिजी थे तो ये नॉक हो गए।
ठीक है ठीक है। थोड़ी
अब इनको मुझे बचाना था।
बंदा इधर इधर कूद गया। स्पेस होती है ना स्पेस में स्पेस में। रुको रुको मैं आ गया मैं अंदर आ गया।
अब भाई कसम से मैं बता रहा हूँ, इसको भी यहाँ पर भगवान को प्यारा होते होते बचा था। मतलब क्या ही बताऊँ, इस बंदे ने उसको फिनिश नहीं करा। भाई कृपा है भाई आपकी हमारे ऊपर। वेल जो भी हो, यहाँ पर मैंने स्कूबी को रिवाइव दिया, और अब भाई भाई ने एहसान करा था यार हमारे ऊपर स्कूबी को ना खत्म करके, तो एहसान का बदला भी तो चुकाना था।
सॉरी फील करने दो। चलो।
तो यहाँ पर स्कूबी ने जैसे ही रिवाइव लगा दिया, हम गए उससे मिलने।
ठीक है चलो। एक और एक और खींच रहे हैं चलो। के ऊपर। रुको इस रूम में।
ओ मेरे भाई, तुम लोग ने देखा यहाँ पर मैं जैसे ही नॉक हुआ उसी टाइम वो मरा भाई। स्कूबी यहाँ पर नहीं आता ना तो वाट लग जाते मेरी।
बी बी आर डी एम है।
वेल, अब हम लोग अपार्टमेंट से आए थे क्यूरी, क्योंकि एक फ्लेयर चली थी मेरे भाई, और फ्लेयर दिख नहीं रही थी, तब हम लोग को पता चला अभी इन्होंने बीआरडीएम मंगा ली है।
दिख रही है नहीं? बंदे तो नहीं
वेल बंदे ऊपर ही थे और मैं जोर जोर से चिल्ला रहा था कि बंदे ऊपर है, और उसको भी भड़क गया मेरे ऊपर।
ठीक है। ठीक है ठीक है रुक जाओ ऊपर लू कहाँ से?
वेल यहाँ पर बंदे हमको दिख गए, बट मैं गलती कर गया इधर। अब ये बंदा जैसे ही मेरे सामने प्रोन हुआ, ये मेरे को दिखना बंद हो गया, तो मैंने उस डायरेक्शन में फायर करा जिधर मेरे को दिखा था।
ये लेटा राइट में राइट में।
यार उसे एक हेड और एक बॉडी पड़ा, बट नॉक नहीं हुआ वो।
लेकिन जब स्कूबी भाई साथ तो डरने की क्या बात तो उसने आराम से उन दोनों को ठोक के तुम्हारे भाई को बचा लिया। तो अब यहाँ तुम्हारे भाई को मिलेगा रेव और उनकी एडब्ल्यूएम की चाबी होगी हमारे पास।
एक ऐसा अपडेट दे दिया गया बीआरडीएम पानी में चलेगा।
अब देखो हुआ क्या, यहाँ पर हमको ये मिल गया मतलब B R D M A W M बोला था मैंने क्या पहले?
क्या है ये? पानी।
पता नहीं यार B R D M well B R D M से हमारे एक ड्रॉप के पास जो कि हमारे आते वक्त गिरा था, वहाँ पर एक गाड़ी भी थी तो मतलब बंदे हो सकते हैं, लेकिन ये बंदे ठुक चुके थे, यहाँ पर कुछ और लोग थे।
हो गया तो वो मार तो नहीं पाए देखो उतरना मत ऊपर हो करना तो। अरे क्यों?
ओ भाई, इन चमन चूजों को क्या ही मारा है? मतलब मैं बता नहीं सकता तुमको। एक बेचारा और रिलोड करने लग गया और दूसरे को लगा ही नहीं था कि मैं कूदूँगा, क्योंकि भाई हम तो गाड़ी नचा रहे थे उनके आसपास। वो हमारी गाड़ी का पीछा कर रहे थे, पता है? मतलब भाई इतनी भी क्या जल्दी आन पड़ी थी। देखो, अगर मैं होता ना उनकी जगह तो मैं क्या करता, मैं बीआरडीएम पे करीब 10 से 15 बुलेट मारता, उसके बाद ड्रॉप का कवर ले लेता। क्योंकि भैया देखो बीआरडीएम को तुम एक दो रिलोड में तो फोड़ सकते हो नहीं, और वो बंदे कभी भी कूद के तुमको ठोक सकते हैं अगर तुम रिलोडिंग पे आ गए। तो या तो रिलोड मत करो, या तो रिलोड करने के लिए कवर ढूंढ लो। तो ऐसे सिचुएशन में उनके पास कवर था, लेकिन भाई ने हक दिया।
तो तीन बंदे तो हो ही नहीं सकते देखो कोई चांस ही नहीं है।
वेल जो भी हो, अब देखो यहाँ पर एक और सामने ड्रॉप गिरा था, और यहाँ पर हम लोग चर्चा कर रहे थे कि क्या करना है आगे जब बीजीआईएम आ जाएगा आईओएस पे, देखते हैं क्या होता है उसके लिए।
लेकिन इसके ऊपर भी एक चीज़ बताऊँ, शायद कभी सबकी रैंक ब्रोंज होगी।
अभी तो बहुत वेट करना पड़ रहा है तुम्हारे भाई को।
प्लेटिनम नहीं चांस नहीं तो ब्रोंज में तो क्या ही होगा।
अब देखो हुआ ये कि ड्रॉप जस्ट हमारे सामने था, बंदे बच रहे थे बारह, जिसमें से हम दो थे, तो मतलब दस किल अभी भी मेरे को मिल सकते थे, चौबीस किल गेम प्ले, और सब कुछ बहुत बढ़िया लग रहा था क्योंकि ड्रॉप के पास हमको एक गाड़ी स्पॉट हुई जिसमें दो बंदे थे।
भाई केस तीन में सच्ची नहीं होता। आपके दो ही होंगे पहले ऐसे लाखों लोग होंगे तो ज़ीरो पे पड़ेंगे। सॉरी जो मेंटल वाले बंदे हो गए हाँ ले रहा
आय हाय बेचारे का यार चलती गाड़ी में ही धागा खोल दिया तुम्हारे भाई ने, और वो तो भाई नॉक हो गया, और स्कूबी ने भाई उसको सांस लेने की मोहलत तक नहीं दी, उधर ही फिनिश।
पता।
वेल जो भी हो, देखो हमारे सामने पहाड़ी पे एक बंदा फिनिश हो गया, और जिसने उसको फिनिश करा था वो पत्थर के पीछे था। तो यहाँ पर मैंने स्कूबी से बोल दिया गाड़ी उधर ही ले, लेकिन तभी वो गाड़ी वाला वापस आ गया अपने दोस्त की मौत का बदला लेने।
लेफ़्ट वाले को मारो।
अब भाई हमारा पिक्चर के हीरो की तरह आया था, लेकिन पिट के गया पिक्चर के गुंडों की तरह, मतलब जो कि बस आते हैं और पिट के चले जाते हैं।
बचो बचो बचो। हील कर दो। हील होता है ना?
वेल जो भी हो, देखो अब हम बीआरडीएम लेके जा रहे थे उसी पत्थर वाले बंदे के पास, और यहाँ पर तुम्हारा भाई एजम्पशंस लगा रहा था। तो मैंने स्कूबी से बोला कि देखो नीचे थे वो, अब ऊपर गए होंगे, और वही सही बात थी भाई, बंदा ये खड़ा था लेकिन शायद नशा कर रहा था।
Why was this guy offline?
अब मैं फौरन गाड़ी के पीछे भागा क्योंकि मेरे को उसी में बैठना था यार, सेफ्टी पर स्कूबी गाड़ी लेके भाग गया भाई, और मैं ठुक गया यार, मतलब मैं स्कूबी के पीछे पीछे भाग रहा था यार, और फिर ये भी ठुक गया।
भाई मैं चेक कर रहा था इसके बंदे कहाँ हैं।
सैड लाइफ, गेम प्ले गया यार चौबीस किल वाला। <laughs> आ।